Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रहा है कि जल्दी करो कार में आओ। तो इसका एक दोस्त है जो बाहर खड़ा है कार से, उससे कह रहा है कि hurry up get in the car, hurry up get in the car, यानी जल्दी करो कार में बैठो, कार में आओ। इसके लिए हम यूज़ करेंगे गेट इन का। Hurry up get in the car, जल्दी करो कार में आओ, अभी तो हमें बहुत दूर जाना है। We still have a long way to go, we still have a long way to go, यानी अभी तो हमें बहुत दूर जाना है। We still have a long way to go. मैं नहीं चाहती जो गलती मैंने की थी वो तुम करो। यहाँ पर अपनी छोटी बहन को समझा रही है, कह रही है कि I don't want you to make the same mistake I made, I don't want you to make the same mistake I made. कह रही है कि मैं नहीं चाहती जो गलती मैंने की थी वो तुम करो। I don't want you to make the same mistake I made. नहीं तो तुम अपनी पूरी ज़िंदगी पछतावे के साथ जियोगी। Otherwise you will live your whole life with regret, otherwise you will live your whole life with regret, यानी नहीं तो तुम अपनी पूरी ज़िंदगी पछतावे के साथ जियोगी। Otherwise you will live your whole life with regret. बिल्कुल मेरी तरह, just like me, just like me, यानी बिल्कुल मेरी तरह, जस्ट लाइक मी। तुम तो काफ़ी अच्छे इंसान लगते हो। यहाँ पर किसी से मिली है और मिलकर उससे कह रही है कि you seem like a very nice person, you seem like a very nice person, तुम तो काफ़ी अच्छे इंसान लगते हो। You seem like a very nice person. कह रहा है कि प्लीज़ ऐसा बोलकर मुझे शर्मिंदा ना करें। Please don't embarrass me by saying so, please don't embarrass me by saying so, please ऐसा बोलकर मुझे शर्मिंदा ना करें। Please don't embarrass me by saying so. वो पहली नज़र का प्यार था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर किसी को अपने बचपन के प्यार के बारे में बता रहा है, कह रहा है कि that was love at first sight, that was love at first sight, यानी वो पहली नज़र का प्यार था। That was love at first sight. मुझे उसे देखते ही प्यार हो गया था। I fell in love with her the moment I saw her, I fell in love with her the moment I saw her, यानी मुझे उसे देखते ही प्यार हो गया था। I fell in love with her the moment I saw her. काश मेरी शादी उससे हो गई होती। I wish I had got married to her, I wish I had got married to her, यानी काश मेरी शादी उससे हो जाती। हुई नहीं है, ये बोल रहा है कि काश हो जाती। I wish I had got married to her. शायद एक होना हमारी किस्मत में नहीं था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे, किस्मत के लिए हम यहाँ यूज़ करेंगे, किस्मत में नहीं लिखा होना है, किस्मत में लिखा होना है, इसके लिए यूज़ करते हैं हम डेस्टेंट। कह रहा है कि perhaps we weren't destined to be together, perhaps we weren't destined to be together, शायद एक होना हमारी किस्मत में नहीं था, साथ होना हमारी किस्मत में नहीं था। Perhaps we weren't destined to be together.
तुमने गलती से मेरी शर्ट पहन ली, किसी ने इसकी गलती से इसकी शर्ट पहन ली तो उसे बता रहा है कि तुमने गलती से मेरी शर्ट पहन ली। काफ़ी यूजफुल सेंटेंस है, इंग्लिश में बोलेंगे you put on my shirt by mistake. You put on my shirt by mistake यानी तुमने गलती से मेरी शर्ट पहन ली। You put on my shirt by mistake. मेरी शर्ट उतारो, टेक ऑफ माई शर्ट। तो टेक ऑफ यूज़ करते हैं हम शर्ट उतारने के लिए, यानी कपड़े उतारने के लिए। टेक ऑफ माई शर्ट कह रहा है कि मेरी शर्ट उतारो, टेक ऑफ माई शर्ट। ये जैसी थी मुझे वैसी वापस चाहिए। I want it back the way it was. I want it back the way it was कह रहा है कि ये जैसी थी मुझे वैसी वापस चाहिए। I want it back the way it was. इसे जैसा मैं कर रही हूँ वैसा करो। यहाँ पर कोई काम इसे करके दिखा रही है, कह रही है कि do it the way I am doing it. Do it the way I am doing it कह रही है कि इसे जैसा मैं कर रही हूँ वैसा करो। Do it the way I am doing it. मैंने आज कुछ ज़्यादा ही खाना खा लिया, इसे इंग्लिश में बोलेंगे I ate way too much food today. I ate way too much food today कह रहा है कि आज मैंने कुछ ज़्यादा ही खाना खा लिया। I ate way too much food today. वो बिल्कुल अकेला बैठा था, किसी के बारे में बता रहा है, कह रहा है कि he was seated all alone. He was seated all alone यानी वो बिल्कुल अकेला बैठा था। He was seated all alone. यहाँ पर ये किसी के बारे में कह रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है उसके साथ कुछ बुरा हुआ है। इस इंग्लिश में बोलेंगे आई हैव द फीलिंग यानी मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है, I have the feeling something bad has happened to him. I have the feeling something bad has happened to him यानी मुझे ऐसा लग रहा है कि उसके साथ कुछ बुरा हुआ है। I have the feeling something bad has happened to him. तुमने अपनी शर्ट उल्टी पहन ली, किसी ने शर्ट पहनी वो भी उल्टी पहन ली, तो उसे देखकर ही हंस रही है, कह रही है कि you wore your shirt inside out. Inside out यानी उल्टी। You wore your shirt inside out यानी तुमने अपनी शर्ट उल्टी पहन ली। You wore your shirt inside out. मैंने गलती से उल्टी पहन ली थी। I put it on inside out by mistake. I put it on inside out by mistake कह रहा है कि मैंने गलती से उल्टी पहन ली थी। I put it on inside out by mistake. तुम और कितना झूठ बोलोगी, इस इंग्लिश में बोलेंगे how much more will you lie. How much more will you lie यानी तुम और कितना झूठ बोलोगी। How much more will you lie. ऐसा करके बात को ज़्यादा ख़राब मत करो। इससे कह रहा है कि don't make the matter much worse by doing this. Don't make the matter much worse by doing this यानी ऐसा करके बात को ज़्यादा ख़राब मत करो, मामले को ज़्यादा ख़राब मत करो। Don't make the matter much worse by doing this. मुझे मारने से बात और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। Killing me will make it so much worse. Killing me will make it so much worse कह रहा है कि मुझे मारने से बात और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। Killing me will make it so much worse. मैं बचपन से एक एक्टर बनना चाहता था। इसे इंग्लिश में बोलेंगे since childhood I wanted to become an actor. Since childhood I wanted to become an actor यानी मैं बचपन से एक एक्टर बनना चाहता था। Since childhood I wanted to become an actor. मैंने सोचा नहीं था मेरा सपना कभी पूरा होगा। I didn't think my dream would ever come true. I didn't think my dream would ever come true. मैंने सोचा नहीं था मेरा सपना कभी पूरा होगा। I didn't think my dream would ever come true.
अब मैं वो इंसान नहीं हूँ जो था। यहाँ पर इसका कोई पुराना दोस्त मिला है इससे, तो उससे कह रहा है कि I am no longer the person I was, I am no longer the person I was, यानी मैं वो इंसान नहीं हूँ जो था। I am no longer the person I was. मेरे पास भी एक ऐसी किताब है, तो किसी के हाथ में किताब देखकर ये बोल रहा है कि I have got the same book, I have got the same book, यानी मेरे पास भी एक ऐसी किताब है, I have got the same book. तुम्हारे पास ये किताब कब से है, पूछ रहा है कि how long have you have, how long have you had this book. तो यहाँ पे हैड का यूज़ होगा, how long have you had this book, यानी तुम्हारे पास ये किताब कब से है। तो कोई भी चीज़ हो सकती है, इस तरीके से हम किसी भी चीज़ के बारे में बात कर सकते हैं। किसी पे कोई बाइक है, कोई जैकेट है, कोई कार है या कोई किताब है, तो हम इसी तरीके से यहाँ जब किताब की बात हो रही है तो हम बुक बोलेंगे, how long have you had this book, यानी तुम्हारे पास ये किताब कब से है। अगर कार की बात करें तो हम पूछते हैं how long have you had this car, यानी तुम्हारे पास ये कार कब से है। तो सिंपल इस तरीके से हम बदल देते हैं, सेंटेंस की मीनिंग चेंज होती रहती है। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो आज की वीडियो में बस इतना ही। जितने भी इसमें सेंटेंस यूज़ हुए हैं सारे सेंटेंस बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं। तो ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी और कौन सा सेंटेंस आपको बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल लगा जो आप अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, ज़रूर बताना कमेंट्स बॉक्स में वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप इसी तरीके से रेगुलर इसी तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हो, अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहते हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियोज़ हम रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, यकीन मानना बहुत ही ज़्यादा यूजफुल सेंटेंस है, हो सके तो उन्हें याद कर लेना या नोट डाउन कर लेना, जैसे भी कर लेना, उन्हें तुम्हें आपको यूज़ करना है जब कभी भी आपको मौका मिलेगा इंग्लिश बोलने का। So friends.